हाँ जी, तो अब हम बात करते हैं कि 5 डेज स्टडी प्लान आपके इकोनॉमिक्स के एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ 5 डेज बचे हैं, और वो स्टूडेंट्स जिन्होंने अब तक कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया है, जीरो प्रिपरेशन पर आ-, अभी तक हैं वो, यहां से क्या इकोनॉमिक्स का पेपर आपका क्लियर हो सकता है? हाँ जी, इसका आंसर है हाँ, बिल्कुल। यहां से आप अपने इकोनॉमिक्स का पेपर सिर्फ पास ही नहीं बल्कि आज से भी अगर आप लग जाएंगे और आज से ही आपको 7-8 घंटे की अपनी स्ट्रेटेजी अगर आप बना लेते हैं तो आप आज से ही सिर्फ पास नहीं, आप एटलीस्ट 75% स्कोर कर लोगे इकोनॉमिक्स के अंदर, बहुत आसानी से स्कोर कर लोगे अगर आप आज से लग जाते हैं। अब ऐसा क्या करें 5 दिन में जिससे कि हमारा स्कोर 75% इकोनॉमिक्स का बन जाए। बहुत सारे बच्चे पैनिक भी हैं, यूट्यूब से लगातार देखा जा रहा है कि स्टूडेंट्स इसलिए पैनिक है क्योंकि अब वो गिव अप कर रहे हैं कि 5 दिन के अंदर हमने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा तो अब क्या हो जाएगा 5 दिन के अंदर, तो शायद वो उनका माइंड जो है ये सोच रहा है कि हम नेक्स्ट टाइम ट्राई कर लेंगे। बिल्कुल नहीं, नेक्स्ट टाइम भी आपकी तैयारी 5 दिन में ही होगी। क्लियर है? तो नेक्स्ट टाइम में कोई आपको बहुत ज्यादा समय आप नहीं देने वाले हो अपने, आपके साथ में सेम सीन क्रिएट होगा नेक्स्ट टाइम में। तो इसलिए आप इन 5 डेज को अच्छे से यूज करो ताकि आपका एक साल बर्बाद ना हो। मैं बात कर रहा हूं इन 5 डेज की, तो आप इन 5 डेज को आप 2 पार्ट्स में डिवाइड कर दीजिए। इन 5 दिनों को 2 पार्ट्स में आप डिवाइड कर दो। एक तो कुछ इस तरीके से, पहला आप इसको जो है 3 डेज में बांट दो। इसमें आप क्या करेंगे, पहले इसमें कितने डेज ले रहे हैं हम, इसको 3 डेज में बांट देते हैं हम, 3 दिन में 5 दिन को, और सेकंड 2 डेज में बांट दीजिए इसको, 2 डेज में बांट दीजिए इसको। 5 दिन को इस तरीके से आप बांटे 3 दिन और 2 दिन में। पहले 3 दिन में आप क्या करेंगे, पहले 3 दिन में हर दिन आपको एक चीज करना है। एक, एक चीज आपको क्या करना है, जैसे कि आपके पास में आज तारीख है 5 तारीख, 5 दिसंबर 2022 है। आज आप क्या करेंगे, आज आप एक काम कर लीजिए कि आज आप एक पेपर, आप जो है मैंने पेपर एक आपसे जो है शेयर कर रहा हूं, पेपर 2, क्लियर है। आप इस पेपर को आज के दिन रेडी करें और आप जो है 6 को।
आप पेपर थ्री ये प्रिपेयर करें और सेवन को आप जो है पेपर फोर प्रिपेयर करें। क्लियर है ना? एप्लीकेशन पर पेपर टू विद सॉल्यूशन मैंने डाल दिया है। तीन पेपर आपको डिस्कस करने हैं बस। इस तीन पेपर को डिस्कस करने से आपका स्कोर कहाँ तक जाएगा, मतलब कितने क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर पाओगे। आपके पास में, अ, एनी, अ, फाइव और अगर अट्ठारह नंबर के आपके पास में है तो आपके पास में वहाँ पर सिर्फ चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने को आपको मिलते हैं। अटेम्प्ट्स एनी फोर, अठारह नंबर के पैटर्न पे। तो आप अगर इन तीन पेपर को अगर आप यहाँ पर कर पाते हैं तो इन तीन पेपर से आपका जो स्कोर है, इन तीन पेपर से आपका जो स्कोर है वो आप सेवेंटी फाइव परसेंट आप स्कोर कर सकते हैं। इन तीन पेपर से पचहत्तर परसेंट तक का आपका स्कोर आ जाएगा। मैं फिर से क्लियर कर कह रहा हूं कि इन तीन पेपर को आप तैयार कर करके चलिए। हाँ, जो स्टूडेंट्स पहले से काफी पहले से क्लासेस ले रहे हैं, मेरे साथ में जुड़े हुए हैं आप में से, तो वो स्टूडेंट भाई आप अपना जो है आपको इन पेपर को करने की नीड ही नहीं होगी। अगर आप चैप्टर वाइज स्टार्टिंग से अगर आप मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, चैप्टर वाइज अगर आपने हर चीज को समझा है और हर सबके अपने नोट्स अपने अपने हाथ से आपने बनाए हैं, कितने भी पीडीएफ आप ले लीजिए, कितना भी कुछ ले लीजिए, आपको समझ में वही आएगा, जल्दी से इफेक्टिव वही रहेगा वो नोट्स जो आप अपने हाथ से बनाते हैं। लेकिन अब इतना समय नहीं है कि आप अपने हाथ से नोट्स बना पाएं, इसलिए मैं सॉल्यूशन भी आपको जो है वो साथ-साथ देता जा रहा हूं। अब, अब मैं बात करता हूं यहां पर सेवेंटी फाइव परसेंट स्कोर इन तीन पेपर में। अब इस पेपर को तैयार कैसे करें, वो तीन पेपर कौन से तीन पेपर होंगे? तो सबसे पहले वो तीन पेपर कौन से पेपर होंगे, वो तीन पेपर वो पेपर होंगे जो कि मैं ऐप पर आपको जो है शेयर कर रहा हूं। जैसे मैंने ये इस पेपर को ऐप में शेयर कर दिया है आप लोगों के साथ में। क्लियर है जी? अब आप बात करते हैं कि इस पेपर को तैयार कैसे करें, प्रिपेयर कैसे करें। सबसे पहले जो बच्चे नए हैं उनके साथ में, में ये प्रॉब्लम्स आ सकती हैं कि वो क्वेश्चंस, उनको ये नहीं पता होगा कि कौन सा क्वेश्चन किस चैप्टर से रिलेट कर रहा है, तो वो उस चैप्टर पे जाकर के वो वीडियो नहीं देख पा रहा है। जो नए बच्चे जो आजकल में जो स्टार्ट कर रहे हैं अपनी स्ट्रेटजी, तो आप जब एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो और आप जब, अ, आपसे जब कोई टीम हमारी कांटेक्ट करती है तो वही टीम आपको गाइड करेगी कि क्वेश्चन नंबर वन आप यहां से देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर टू आप यहां से देख लीजिएगा। फिर भी मैं एक काम करने जा रहा हूं, उस बात को जरा समझिएगा। जैसे कि पेपर नंबर टू हमारे पास में ये है, अब इसमें जो है ना क्वेश्चन लिखा हुआ है, अब ये क्वेश्चन वीडियो में कहां मिलेगा, तो इसलिए मैं इसके साथ साथ में क्या कर रहा हूं, यहां पर मैं अब अपडेट कर रहा हूं कि आपका जो चैप्टर का नाम डाल दूं और इसमें जो है वीओडी का मैं जो है उसमें अगर एक चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं तो अगर 5 वीडियो है तो 1 2 3 नाम डाल रखा है 1 2 3 4, तो आप वीओडी नंबर 3 और चैप्टर का नाम है वीओडी नंबर 3 या 2, मैं ऐसे लिख दूंगा, जिससे आपको मालूम है कि ये क्वेश्चंस का जो आंसर है, सॉल्यूशन आंसर तो मैंने दे दिया नीचे, बट समझने अगर आपको है तो वीडियो में आपको ये यहां पर मिल जाएगा। तो अब आपको जो है किसी भी आपको किसी की नीड आपको नहीं होगी, अदरवाइज वो आपको पूरा गाइड करेंगे। तो यहां पर सबसे पहला तो है कि जिनकी प्रिपरेशन अभी तक नहीं हो पाई है वो ऐसे करें। अब सवाल है कि एक पेपर को तैयार कैसे करें, ये तो पता लग गया कि क्या करना है, 3 पेपर तैयार करने हैं। अब हमारे पास 2 दिन बचा हुआ है, मैं उस पर आऊंगा, लेकिन फिलहाल आपको मालूम पड़ गया क्या करना है। आपको 3 पेपर आपको जो है तैयार करने हैं। अब सवाल यह है 3 पेपर कौन से तैयार करने हैं, इसका जवाब आपको मिल गया हमारे एप्लीकेशन पर, हम कंटेंट में इसको अपडेट कर रहे हैं। अब उसको किस तरीके से करें, इसका भी आंसर है कि सॉल्यूशन के साथ में हम उसको अपडेट कर रहे हैं, और इसके साथ साथ उसमें हम ये भी लिख रहे हैं कि कौन सा चैप्टर का नाम है और उसका कौन सा वीडियो नंबर है जिस पर आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। जो चीज आपको देखोगे और देखोगे समझोगे। अब है कि कैसे प्रिपेयर करें इसको। आपके पास में आप अपने समय को 2 भागों में बांट दीजिए, अपने डे को आप 2 पार्ट्स में आप डिवाइड कर दें। अपने डेज को आप क्या करें, 2 पार्ट्स में डिवाइड करें। डेज को, को 2 पार्ट्स में डेज को हम डिवाइड करेंगे। और 2 पार्ट्स में कैसे डिवाइड करना है इसको, एक तो आप इसको आप अपने जो है 2 पीएम तक आप लेके जाइए। 2 पीएम अगर आप नहीं भी लेके जा पा रहे हैं तो आप 3 पीएम तक लीजिए, इससे ज्यादा मत जाइए। एक 3 पीएम क्लियर है। और मॉर्निंग में कितने बजे से, ये आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम टाइम है वो जो कि आप अपने जो बच्चे सुबह लेट उठते हैं, 9 बजे 10 बजे जो उठते हैं, वो बच्चा जो पूरे दिन में पढ़ाई करेगा, सुबह जल्दी उठने वाला बच्चा उसके आंख खुलने से पहले ही उससे ज़्यादा पढ़ाई कर चुका होता है। तो इस समय आप अपने रूटीन में आप बनाइए कि किसी भी तरीके से आपको जो है ये, ये कैसे एग्जीक्यूट होगा प्लान। आप अर्ली मॉर्निंग कम से कम आप जो है ज़्यादा जल्दी भी नहीं तो 6 बजे तो आप उठिए, और 7 बजे तक बिल्कुल। ये कुछ बच्चे तो यहीं पे फंस रहे हैं कि वो 10-11 बजे उठ रहे हैं और नहाने की योजना बनाते बनाते ही उनका शाम को 4 बज जा रहा है। तो कहाँ से वो बच्चा कर पाएगा? उस बच्चे के साथ उस नहीं, मैं कोई चमत्कार नहीं कर सकता हूं, सॉरी, ऐसे बच्चा कोई है तो वो फेल है। आपको बुरा लग रहा होगा लेकिन सच्चाई है इस बात में।
मॉर्न अर्ली मॉर्निंग उठ करके सात बजे बिल्कुल आप अच्छे तरीके से, ताकि दोबारा आपको किसी भी काम के लिए कोई डिस्टर्बेंस आपके साथ में ना रहे कि मुझे ये करना है, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है। उठिए, उठने के बाद आप इसको तीन पीएम तक इस स्लॉट को रखें। इसमें एक मेरी क्लासेस भी रहेंगी और प्लस में आपके पास में रहेगा। आप क्या करें कि मेरे वीडियो को देखना शुरू करें चैप्टर से। वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ चीज, आपको चीज समझ में आ जाएगी। इतना आप समझ जाओगे कि आपको डायग्राम कैसे बनता है और टेबल कैसे बनता है, दो बातें समझ पाओगे। सवाल है थ्योरी, तो जो बात मैंने कहा है, जो आपने मुझसे सुना है, वो पूरे लंबे लंबे पैराग्राफ में वो बातें कहां पर है, बस आप उस पा-, उस पार्ट को निकाल लीजिए। और अब आप क्या कीजिए, क्वेश्चन नंबर वन का आप क्या करें, एक टेबल और एक डायग्राम, अगर उसमें डायग्राम टेबल दोनों है वो, और उसके साथ साथ जो है उसका जो सॉल्यूशन जो थोड़ा सा उसको शॉर्ट करो, इतना लंबा तीन तीन पेज का आंसर नहीं, पेपर में आप टाइम पेपर छूट जाएगा आपका, उसको शॉर्ट करके लिखो, बस आपका कुछ डेढ़ दो पेज तक चला जाए, बस बहुत है। ये टेबल डायग्राम ही आपका एक पेज पूरा कवर कर लेता है, टेबल डायग्राम का एक्सप्लेनेशन ही अगला पेज एंड कर देता है, डेफिनेशन लिखोगे वो ऑलरेडी बहुत लेंथी हो जाता है, छोटा सा काम भी करोगे तो। इसलिए आप है ना अपने नोट्स को बिल्कुल अच्छे तरीके से आप प्लानिंग के तहत आप बना लीजिए। तीन बजे तक प्लानिंग के तहत बना लिया। अब आपके पास में दो घंटा चार और पांच, इस दो घंटे आप आराम से रेस्ट कर लीजिए, बिल्कुल आराम से आप जो है रेस्ट कर जाइए, कर जाइए या सो जाइए, माइंड आप बिल्कुल अपना जो है रेस्ट पे डाल दीजिएगा। प्लीज इस, इस समय में आप फोन मत देखिएगा, वीडियोस जो है क्लासेस के रिगार्डिंग तो देखना पड़ेगा, वो आपकी मजबूरी है, लेकिन अदर वीडियोस पे या शॉर्ट्स पे इस समय बार बार डाइवर्ट मत हो जाना आप, कि आप अदर वीडियोस पे जा रहे हैं, एक बार स्क्रॉलिंग में फंस गए और आपने आधा घंटा भी देख लिया तो वो क्रिकेट खेलने से ज़्यादा थकावट होता है अगर आप किसी चीज़ को देखते हो तो वहां पर फिर आप नींद में आ जाओगे। इसलिए इस तरह की चीज़ें मत करना, सिर्फ क्लासेस से रिलेटेड वीडियो देखना। थ्री पी एम तक आप यहां पर आ जाएंगे और थ्री पी एम के बाद दो घंटे का रेस्ट ले लो। दो घंटा मैं कहता हूं सुबह छह बजे उठे हो तो दो घंटे के लिए आप शायद सो जाओ, वो बेस्ट है, आपका माइंड पूरा रीसेट हो जाएगा। और अब आप अपने आप को क्या करें, अब आप अपने आप को जो है फाइव पी एम फिर से अपने आप को आप अवेयर करें फाइव पी एम। और जो नोट्स आपने बनाए हैं, जो आपने नोट्स बनाए हैं, उस नोट्स का आप जो है एक रिवीजन ले लो। कितने बजे तक, सेवन पी एम तक। क्या करो, जो आपने बनाया है उसको अब आपको पढ़ना समझना आपके लिए आसान होगा, क्योंकि आप ऑलरेडी वीडियो वगैरह सब देख चुके हो। तो बस एक आप उसका क्या करें, जो आपने नोट्स बनाया है, आप अपने नोट्स को, मेरे और या किसी के नोट्स को नहीं, अपने नोट्स को आप क्या करें, लर्न करें, उसकी आप क्या करें, उसकी स्टडी करें, उसका रिवीजन लें, आप अपने नोट्स का रिवीजन लें सात बजे तक। क्लियर है? ये कर लिया आपने, पूरा पेपर रिवीजन ले लिया सात बजे के बाद। तो आप सात बजने के बाद रात को ठीक आप फिर से आप अपने आप को अवेयर करें नाइन पी एम।
सात बजे तक आपने करा, पांच से सात या पांच से साढ़े सात या पांच से आप आठ बोल दीजिए, क्योंकि दो घंटे में नहीं हो पाएगा, तो एट पी एम। फिर आप वन आवर अपने आप को ब्रेक पर दे दो, एक घंटा आराम से आप बाहर निकल जाओ, थोड़ा शाम है, बाहर थोड़ा सा घूम लो, ठीक है। एक घंटे के लिए अपना माइंड फ्रेश करके वापस आप जो है ठीक अपने आप जो है नाइन पी एम आइए। अब आपके पास में वो जो क्वेश्चंस आपने प्रिपेयर करा है, अभी तक आप सब कुछ देख के कर रहे थे, वीडियो भी देख रहे थे, नोट्स भी देख करके बना रहे थे, रिवीजन भी अपने नोट्स से देख करके कर रहे थे। अब आप अपना क्या करना, अब आप अपना जो है टेस्ट लेना एक, और अब आप अपना टेस्ट लेना, जो पूरा पेपर तैयार किया था, पूरा पेपर आप तीन घंटे का टेस्ट लेना आप, ठीक है, नौ से ट्वेल्व पी एम जरूरी है ये बहुत। तीन घंटे का टेस्ट लोगे तो आपको पता रहेगा कि कहां पर आप क्या गड़बड़ कर रहे हो, आपकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं आ रही है, आप टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हो, कुछ चीज़ आपके दिमाग से निकल गई हैं जल्दबाजी में, इसको प्रिपेयर कर लो। इसको प्रिपेयर करने के बाद आपके पास में एक दिन खत्म और एक पेपर कंप्लीट, आपका वो दिन जो है सक्सेसफुली आपने डन करा है, ठीक है। उसके बाद आप इसी तरीके से सेकंड छह तारीख को और सात तारीख का आपको अपना काम आपको एग्जीक्यूट करना है। तीन पेपर आपने प्रिपेयर कर लेने हैं। अब आप कहोगे सर तीन पेपर से ऐसा क्या हो जाएगा जो पचहत्तर परसेंट स्कोर आ जाएगा? हर पेपर में, हर एक क्वेश्चन में उसके दो पार्ट होते हैं, एक तो फर्स्ट एंड सेकंड, और उसके एक पार्ट में दो से तीन सवाल होते हैं, औसतन दो सवाल आप पूछ लीजिए, सेकंड में दो सवाल होते हैं, तो एक क्वेश्चन में कुल मिलाकर के चार सवाल होते हैं और आपके पास में सात सवाल हैं, तो सात चौक अट्ठाईस, पच्चीस सवाल आपके पास में एक पेपर से आपको मिल जाता है तैयार करने के लिए। एक पेपर को आसान करना इतना मजाक नहीं है, पच्चीस सवाल तैयार करने होते हैं उसमें, और तीन पेपर का मतलब हो गया आपने पचहत्तर सवाल तैयार कर लिए, तो सेवेंटी फाइव क्वेश्चन में मेरे वो सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि मैंने चालीस इंपॉर्टेंट आपको लगवाए थे, प्लस पच्चीस आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। ये सेवेंटी, यही आपके तीन पेपर में से ही सारा पेपर आएगा, ये बात मैं आपको बता देता हूं, ठीक है ना। कुछ उन्नीस बीस हो सकता है, तो हाँ मैंने इसलिए सौ परसेंट नहीं कहा, मैंने आपको पचहत्तर परसेंट स्कोर ले आओगे, मैंने ये कहा आपका कि आपको सात क्वेश्चन आए हैं और उसमें से आपको पांच अटेम्प्ट करने हैं, तो पांच में से अगर आपने चार भी अटेम्प्ट कर लिया और पांचवा थोड़ा भी अटेम्प्ट कर पाए आप और कुछ एक आधा छूट भी गया, तब भी पचहत्तर परसेंट के आसपास आपकी रेंज में पेपर रहेगा। भाई लास्ट के पांच दिन में सौ परसेंट की गारंटी नहीं ले सकते हैं वो। हाँ किस्मत अच्छी हुई तो पूरा पेपर सौ परसेंट आपके रेंज में आ जाएगा, पर अभी तो आप फेल होने से डर रहे हैं, मैं पचहत्तर परसेंट की बात कर रहा हूं। तो यहां पर आप जो है ये इस तरीके से आप अपने आपको प्रिपेयर करें। और चैप्टर वाइज में भी मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप चैप्टर वाइज में भी अगर आप एंड पर आ चुके हो तो आप ठीक है अपने चैप्टर वाइज को कंप्लीट करें, वो फिर तीन पेपर को अगर आप नजरों से देख लेंगे तो नजरों से ही खत्म हो जाएगा। तीन पेपर ये आता है, ये आता है, ये आता है, लेकिन आप इस समय पेपर तैयार करें वो ज्यादा बेटर है। आखिरी के दो दिन में क्या करोगे?
सवाल ये, नेक्स्ट टू डेज में आप क्या करेंगे? तो नेक्स्ट टू डेज में जो आपके सबसे पहले मैं आप, आपसे यहाँ पर बात करता हूँ, डेज नंबर आपकी, आपके बाद आ जाता है आठ तारीख बारह महीना दो हज़ार बाईस। इसमें आप रिवीजन पे चले जाना बच्चे, कुछ नया मत पढ़ना, ये ध्यान रखना, जरूरत भी नहीं नया पढ़ने, रिवीजन में चले जाना। जिसमें आप क्या करोगे, इसमें आप पेपर वन एंड पेपर टू, ये दो चीजें आप क्या करना यहां पर रिवीजन करना आठ तारीख को। कौन से पेपर वन पेपर टू, यही जो मैं आपको जो तीन पेपर दिए मैंने, पेपर टू पेपर थ्री कर लो, कोई दिक्कत नहीं। पेपर वन तो मैंने पहले बता दिया आपको, paper two and paper three, यही आप जो है ये रिवीजन कर लो। कौन से तारीख को आपके पास में आठ तारीख को, paper two paper three and paper four revision करेंगे। Paper one plus paper sorry paper two plus paper three plus paper four, इसका आप रिवीजन कर लेंगे आठ तारीख। क्लियर है जी, समझे? अब बात करते हैं हम यहां पर नौ को। नौ को क्या करेंगे आप, नौ को सिर्फ और सिर्फ आप क्या करेंगे, न्यूमेरिकल्स पे आप फोकस करेंगे पूरा दिन। कॉस्ट के न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करेंगे, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करेंगे, और और दो थ्योरम आपके पास में है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में, क्या पैरेलल लाइन डिफरेंट ईडी को रिप्रेजेंट करती है, या इंटरसेक्शन जब करते हैं तो क्या वो सेम ईडी को रिप्रेजेंट करती है, इंटरसेक्शन पॉइंट। ये कुछ दो थ्योरम भी थे जो कि आपको ईडी में मिल जाएगा। आप अपने न्यूमेरिकल्स पे ध्यान दें नौ तारीख को, अपने न्यूमेरिकल को अपने पकड़ में आप रख लें नौ तारीख को। दस तारीख की बात करते हैं जिस दिन आपका एग्जाम है, जो कि दिन में है, दस को, दस को जो आपका एग्जाम है, आपका दिन में एग्जाम है, लेकिन आप सुबह से पूरा फ्री ही हैं उस दौरान, तो तो आप मॉर्निंग में उठ कर करके दस को आप मॉर्निंग में उठ जाइए, ठीक है, और मॉर्निंग में उठ कर करके वो टॉपिक्स जो कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, दो तीन सवाल ऐसे हो सकते हैं जो आपको शायद अभी तक आपके समझ में नहीं आया होगा, जैसे कि मान लो आपको शटडाउन पॉइंट हो गया, लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम हो गया, कुछ ऐसे क्वेश्चंस। तो आप उन क्वेश्चनों को मॉर्निंग में देखिए जो अभी तक आप प्रिपेयर नहीं कर पाए, लेकिन वो आपको आपको गट फीलिंग आ रही है कि पेपर में आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट हो रहा है, उसके बाद भी आपने उसको अच्छे से समझा नहीं है, तो आप उन तीन क्वेश्चनों को आप अपने जा, जा करके देख लीजिए। इस प्लान से आपका मैं पूरा उम्मीद करता हूं कि आप अपने पेपर के अंदर बहुत बेहतरीन और बहुत शानदार आप स्कोर करने वाले हैं।
नहीं, कंटिन्यू, कंटिन्यूटी में आप नहीं पढ़ पाएंगे, ब्रेक दे दे करके नोट्स बनाने। एक क्वेश्चन का आपने, एक क्वेश्चन आपने प्रिपेयर कर लिया, उसकी वीडियो आपने देख ली है, देखने के बाद आप पाँच दस मिनट का अपने आप को ब्रेक दे दीजिए, टी टाइम ले लीजिए, अपने आप को है ना, अपने आप को रिवॉर्ड देना शुरू करो, अवार्ड दो अपने आप को। मैंने एक क्वेश्चन कर लिया तो मैं जो है आ, चाय पे चला जाऊंगा। मैंने एक क्वेश्चन और प्रिपेयर कर लिया तो पाँच सात मिनट के लिए जो है मैं थोड़ा सा रेस्ट के उसमें चला जाऊंगा, दस पंद्रह मिनट का मैं रेस्ट ले लूंगा, पंद्रह मिनट घर में ही बात कर ली या कुछ कर लिया, ठीक है। उसके बाद एक क्वेश्चन प्रिपेयर कर लिया तो उसके बाद फिर मैं पाँच मिनट के लिए जो थोड़ा सा बिल्कुल रिलैक्स मोड पे चला जाऊंगा। देख किसी से कोई बात करनी है तो आपने वो बात कर ली। तो हर एक क्वेश्चन के बाद अपने आप को एक आप वो रखिए कि एक क्वेश्चन तैयार होने के बाद मैं ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा। इस तरीके से आपको दिन में तीन बजे तक आपके नोट्स बनने में और वीडियो देखने में आपको लग जाएंगे। क्लियर है जी, समझे? तो फाइव days study plan आप इस तरीके से सबको इस समय तो देखिए, जो चैप्टर वाइज बच्चे पढ़ रहे थे, जो मेरे से एक महीने पहले जुड़े हुए हैं, तो उनका तो चैप्टर खत्म हो गया होगा, अच्छे से समझ गए होंगे चीज़ों को, उनके लिए चीज़ें थोड़ा सा क्विकली हो जाएंगी, वो उनका तीन बजे तक का दिन नहीं जाएगा। उन बच्चों का आप, आप तीन के जगह पर एक दिन में आप एक से थोड़ा ज़्यादा पेपर कर सकते हैं, तो आप शायद चार पेपर डिस्कस अपना सॉल्व कीजिए, लेकिन सबको इस समय पेपर डिस्कशन पर ही जाना चाहिए। मैं सबके लिए यही सलाह दे रहा हूं, क्योंकि अट्ठाईस क्वेश्चन बहुत बड़े होते हैं और आपका पूरा सिलेबस कवर कर देगा ये। आपको क्या लग रहा है तीन पेपर को सॉल्व करना, सिर्फ तीन पेपर, सिर्फ पांच सवाल नहीं, पचहत्तर सवाल आपका पूरा सिलेबस को लेके बैठता है अपने अंदर। लेकिन अगर आप चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो फिर आप कहीं ना कहीं आ, उन चीजों की तरफ आपका समय ज्यादा जाएगा जो शायद कि इतना इंपॉर्टेंट पेपर में नहीं है, वो समय भी ऑक्यूपाइड होगा, पर जो पेपर में आएगा वो आपके तीन पेपर से ही मिले जुले आपका आएगा। ये उन बच्चों के लिए मैं कह रहा हूं जो कि अभी हाल के दिनों में ही या फिर अभी तक वो कुछ खास नहीं पढ़ पाए या चैप्टर भी तैयार नहीं कर पाए। लेकिन जिन्होंने चैप्टर तैयार करा तो आप अपने पूरा सिलेबस का रिवीजन करके जाना भैया, क्योंकि आप सौ परसेंट वाले कैंडिडेट हैं। क्लियर है, समझे? तो ये प्लान, ये स्ट्रेटेजी आपको यहां पर समझ में अच्छे से आ गया है कि हमें तीन दिन में क्या करना है और हमें अगले दो दिन में क्या करना है। क्लियर है? अब मैं बात करता हूं आपके जो है, ये तो मेरा था फाइव days plan.